नमस्कार, पॉलिटिकल बाबा में आपका स्वागत है। मैं हूं Manoranjan Bharati और मेरे साथ हैं सादाब। हम चर्चा करेंगे जो Jharkhand में जो कुछ हो रहा है उसके बारे में। Jharkhand में सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरकार राज्यपाल महोदय ने चंपई सोरेन को बुला लिया है। इसका मतलब ये नहीं कि उनको सरकार बनाने के लिए उनको न्योता अभी नहीं दिया।
कल कहा है कि कल हम बताएंगे कि सरकार आपका बनाए।
आपने कभी देखा कि ऐसा हुआ हो कि राज्यपाल साहब के पास गए हो समर्थन की चिट्ठी लेकर के और टाइम नहीं दिया हो, बोला कल बताएंगे?
नहीं, आइडियल सिचुएशन तो ये थी कि गवर्नर साहब को आज बता देते कि भाई आपको हम कब वो दिला रहे हैं। अभी नीतीश कुमार की हम लोग चर्चा कर रहे थे कि उस दिन उनको सेम डे शपथ शाम को दिला दी गई।
जिस दिन उन्होंने इस्तीफा दिया उसके 2 घंटे 4 घंटे के बाद नए मुख्यमंत्री पद की शपथ दिला दी उनको।
तो बाबा आपको क्या लग रहा है कि ये क्यों हो रहा है? आखिरकार गवर्नर साहब क्यों टाइम मांग रहे हैं? उनके पास तो वो किसी से भी सलाह कर सकते हैं, किसी को भी बुला के पूछ सकते हैं, उन्होंने समय क्यों लिया?
देखिए, गवर्नर साहब ने जो है वो बुलाया। एक तो पहली बड़ी बात है कि जब Hemant Soren ने इस्तीफा दे दिया था, जेल चले गए थे, तो उनको सुबह ही बुला लेना चाहिए था। कई कई लोगों को, जानकारों का ये मानना था कि एक तो देरी हो गई, सुबह से शाम हो गई, आपने 5 बजे 5:30 बजे चंपई सोरेन को बुलाया मिलने के लिए। उसके बाद जब आप मिले तब भी जो है आपने उनको कुछ नहीं कहा, उनको कहा कि कल हम बताएंगे, यानी शुक्रवार को बताएंगे कि वो कब शपथ लेंगे।
कब होती है?
तो अभी भी जो है चंपई सोरेन जो है इस भ्रम में होंगे कि वो मुख्यमंत्री, अभी भी हम उनको चंपई सोरेन को मुख्यमंत्री डेजिग्नेट नहीं कर सकते हैं, हम उनको जेएमएम विधायक दल का नेता ही कर सकते हैं। अभी भी टेक्निकली हम उनको भावी मुख्यमंत्री नहीं लिख सकते।
लेकिन एक सवाल और खड़ा होता है कि आखिरकार ऐसे में सरकार कौन चला रहा है? क्योंकि जो प्रशासनिक निर्णय है वो वैक्यूम खड़ा हो जाएगा, तो सरकार आखिरकार कौन चला रहा है Jharkhand में?
तो अभी आप कह सकते हैं कि अभी के दिन कोई Jharkhand में कोई सरकार नहीं है। अभी कुछ हो जाए तो अभी गवर्नर साहब ही टेक्निकली सरकार है, क्योंकि उन्होंने चंपई सोरेन को ये नहीं कहा है कि आप जो है, क्योंकि उनको ओथ ही नहीं दिलाया तो वो है ही नहीं। यदि आपने Hemant Soren का इस्तीफा स्वीकार कर दिया तो वो भी मुख्यमंत्री नहीं है, हेडलेस है, हेडलेस है।
तो एक जल्दी से अपडेट बता देते हैं कि आप बताएं जल्दी से क्या अपडेट हुआ अभी पिछले एक घंटे में क्या हुआ।
अभी पिछले एक घंटे में ये हुआ है कि राज्यपाल महोदय ने चंपई सोरेन को बुलाया है, मिलने के लिए बुलाया। मिलने के बाद उनसे बातचीत की। बातचीत के बाद उनको ये नहीं बताया कि उनको कब शपथ लेनी है। उनको कहा कि वो जो है वो कल उनको बताया जाएगा कि वो शपथ कब वो शपथ लेंगे। यहाँ पे अब सबसे बड़ी बात यह है कि चंपई सोरेन कौन है, वो भी जल्दी में मैं आपको बता देता हूँ। Jharkhand में चंपई सोरेन टाइगर के नाम से जाने जाते हैं। चंपई सोरेन के पिता किसान थे, वो खुद भी चंपई सोरेन ने खेती की है। 10वीं तक सरकारी स्कूल में पढ़े हैं। 1991 में पहली बार निर्दलीय विधायक के रूप में जीते। 1995 में जेएमएम में शामिल हुए। शिबू सोरेन के सहयोगी रहे, इसलिए उन पर इतना भरोसा है। Hemant Soren का कभी उन्होंने दगा नहीं किया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा से 5 बार के विधायक जीते हैं। 2005 से लगातार सरायकेला से जीत रहे हैं। अर्जुन मुंडा की सरकार बनी थी, हालांकि जेएमएम ने उनको सपोर्ट किया था, तब भी वो मंत्री बने थे वहां पर। उसके बाद जब अर्जुन मुंडा की सरकार गिरी, राष्ट्रपति शासन लगा, Hemant Soren मुख्यमंत्री बने। उसके बाद वो फिर मंत्री बने। हेमंत के विश्वास पात्र हैं, काफी करीबी हैं, साफ सुथरी छवि है, कोई विवाद नहीं है। फिलहाल ट्रांसपोर्ट माने जो है परिवहन, SC ST और OBC मामलों के मंत्री है। तो इतना भरोसा जो है शिबू सोरेन ने कम से कम, क्योंकि अभी भी शिबू सोरेन जिंदा है, वो भले ही बीमार हो लेकिन अभी भी वो जिंदा है, वो एडवाइस कर रहे होंगे।
जी।
और उनको इसलिए चुना गया कि उसकी पृष्ठभूमि, जैसा कि हम कल बात कर रहे थे कि परिवार में एक और जो है, परिवार में कल्पना सोरेन के नाम पर एका नहीं हो पा रही थी, क्योंकि Hemant Soren की भाभी जो है सीता सोरेन और भाई दुर्गा सोरेन, उनको आपत्ति थी। सीता सोरेन जो है दिल्ली आ गई थी, तो ये लगा कि भाई Hemant Soren को कि कहीं पार्टी ना टूट जाए, कहीं एक धड़ा अलग ना वापस चली गई।
हालांकि कल शाम को वो वापस भी चली गई थी, तो उसके बाद जो जेएमएम के विधायक हैं उन्होंने राहत की सांस ली थी,
लेकिन उन्होंने अरंगा डाला था, उन्होंने कल्पना सोरेन के नाम पे परिवार में अरंगा था।
अड़ंगा डाला।
और देखिए एक बात आपको माननी होगी कि Hemant Soren की दूरदर्शिता कि उन्होंने भले ही विधायक दल के बैठक में कल्पना सोरेन को ले गए हों, लेकिन उन्होंने दो कागजों पर विधायक के सिग्नेचर करा लिए थे। एक यदि कल्पना सोरेन के नाम पे यदि परिवार एक हो जाता तो वो बन जाती, दूसरा चंपई सोरेन, क्योंकि चंपई सोरेन के नाम पर कोई विवाद नहीं है, वो वरिष्ठ नेता है और उनको लेकर के किसी को खतरा नहीं।
जी बिल्कुल।
अब आप बताइए कि Hemant Soren की रात कैसे कट रही है लॉकअप में?
और जी बिल्कुल, देखिए अब Hemant Soren को जो होटवार का जो जेल है वहां ले जाया जाएगा। कल Hemant Soren ईडी के दफ्तर में थे, एक तस्वीरें सामने आई थी जिसमें उनकी पत्नी बाहर गाड़ी में उनका इंतजार कर रही थी या बैठी हुई थी और Hemant Soren से अंदर पूछताछ चल रही थी। तो Hemant Soren सीधे मुख्यमंत्री निवास से ईडी के दफ्तर पहुंचे थे, पूरी रात वहां बीती। आज एप्लीकेशन लगाई गई थी सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें कपिल सिब्बल ने एप्लीकेशन लगाई थी Hemant Soren की जमानत के लिए। उस पर कल सुनवाई है, कल उस पर सुनवाई होगी।
शुक्रवार को सुनवाई है उसको।
तो Hemant Soren की रात आज जेल में बीतेगी। और हालांकि आप सोचिए कि जो व्यक्ति एक मुख्यमंत्री रहा हो, मुख्यमंत्री निवास में रहता हो, इतनी सुविधाओं के बीच में रहता हो, वो जेल में कैसे रहेगा? जेल में आमतौर पे जो कैदी हैं उनको बहुत मिनिमम रिसोर्सेज में रहना पड़ता है। जो जेल की बैरक होती है बहुत छोटी होती है, उनको बिछाने के लिए एक कंबल दिया जाता है, एक ओढ़ने के लिए दिया जाता है। जेल का खाना अभी उनको मिलेगा, अभी कोर्ट की तरफ से कोई अलाउ उनको घर का खाना नहीं किया गया है। तो कुल मिलाकर Hemant Soren की जो मुश्किलें हैं आप कह सकते हैं कि वो शुरू हो गई है। अब आपको बाबा जल्दी से एक बता देते हैं कि Hemant Soren के खिलाफ मामला क्या है। दरअसल Hemant Soren के खिलाफ मामला यह है कि उन्होंने जो सरकारी जमीन है उसको बेचने का आरोप लगाया गया है कि एक पूरा सिंडिकेट था जो कि उन सरकारी जमीनों की खरीद फरोख्त में लिप्त था और उसमें Hemant Soren का नाम भी ईडी ने जोड़ा है कि Hemant Soren भी इसमें सक्रिय तौर पर शामिल थे, उनको सब पता था और ये जो कुछ हुआ था वो उनकी जानकारी में हुआ था। और इस मामले में 14 से ज्यादा लोग गिरफ्तार भी किए गए हैं, कुछ अधिकारी भी पकड़े गए हैं।
तो ये एक बड़ा मामला Hemant Soren के खिलाफ है। इसके अलावा एक मामला और भी है जो कि अवैध खनन से जुड़ा हुआ है। उस मामले में भी Hemant Soren के जो करीबी हैं उनके खिलाफ ईडी की रेड हुई थी, उनके खिलाफ उनसे पूछताछ हुई थी। तो इन दो मामलों में ईडी के रडार पर Hemant Soren आए हैं। अब बाबा क्या लगता है आपको कि जो Jharkhand का जो राजनीतिक भविष्य है वो आप किस ओर जाते हुए देख रहे हैं?
देखिए, अभी भी जो राजनीतिक भविष्य है वो काफी जो है डावाडोल स्थिति में है, क्योंकि कोई मुख्यमंत्री बनाया नहीं गया। मुख्यमंत्री को जितना जितना हर घंटे टाइम बीतेगा ना, वहां पे अनिश्चितता उतनी बढ़ती जाएगी। क्या इस बीच में कोई पार्टी टूट सकती है? क्योंकि कहा जा रहा है कि 2-3 एमएलए कांग्रेस के गायब हैं, कुछ एमएलए जो है जेएमएम के गायब हैं, ये सारी बातें भी चल रही है। तो क्या पर्दे के पीछे कोई खेल चल रहा है? क्या सोरेन परिवार के किसी सदस्य, क्योंकि सीता सोरेन और दुर्गा सोरेन दोनों एमएलए हैं, क्या उनके परिवार के तरफ से कोई और पीछे से खेल हो रहा है? इन सारी चीजों से इनकार नहीं किया जा सकता है। लेकिन अभी तक सहयोगी दल जो है मोटे तौर पे उनका ये कहना है कि वो सरकार बचाना चाहते हैं, किसी भी हालत में जेएमएम की सरकार वो खोना नहीं चाहते। अब तो हम Hemant Soren की सरकार नहीं कर सकते, तो लेकिन इस बात को लेकर के कवायद वहां पर चल रही है कि किसी तरह से यहाँ पर सरकार जो है बचा लिया जाए।
एक खबर और भी आपको बता दूं कि जो विधायक हैं उनको शिफ्ट करने की तैयारी भी चल रही है कि अगर राज्यपाल शपथ ग्रहण में देरी करते हैं तो इन विधायकों को शिफ्ट किया जाएगा और सिर्फ 5 लोग रांची में रहेंगे, बाकी विधायक चले जाएंगे रांची से बाहर, क्योंकि सहयोगी दलों को ये चिंता सता रही है कि कहीं ऐसा ना हो कि उनमें सेंधमारी हो जाए और उनमें तोड़फोड़ हो जाए, इसलिए विधायकों को शिफ्ट करने की तैयारी भी चल रही है। आप शायद कोई अपडेट दे रहे हैं।
देखिए, अब जी अपडेट ये है कि कहा जा रहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा में टूट की बात जो हम कर रहे थे, आज की जो परेड कराई गई है जिसमें जो विधायक है उसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन जी नहीं, विधायक सीता सोरेन और बसंत सोरेन भी दिखाई नहीं दिए। नेता पद और मुख्यमंत्री पद से Hemant Soren ने इस्तीफा दे दिया है। बैठक को बुलाने, विधायकों की बैठक बुलाने के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष ने किसको अधिकृत किया है? सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार राष्ट्रीय अध्यक्ष ही सब कुछ है। शिबू सोरेन जी ही अभी तक अध्यक्ष हैं। Jharkhand में घोर संवैधानिक संकट है, तो ये एक वही स्थिति हो गई है। हाँ, ये निशिकांत दुबे जी ने ट्वीट किया है, जो BJP के सांसद हैं देवघर से, लगातार जो है वो खबरें देते ही रहते हैं। जैसे एक रिपोर्टर के पास खबरें आती है ना, उसे निशिकांत जी के पास।
कल निशिकांत दुबे ने बताया कि मुख्यमंत्री कौन होगा। हालांकि आप देखिए कि मुख्यमंत्री Jharkhand का बनने वाला है, लेकिन बता निशिकांत दुबे रहे हैं कि मुख्यमंत्री चंपई सोरेन होंगे।
अब यहाँ पर जो है ना, अब जो यहाँ पर है ना कि अब एक जो है एक संवैधानिक संकट की बात यहाँ हो रही है। यही तरह की जो दलील जो है ना एनसीपी में हुआ था। जब एनसीपी टूटी थी तो उसी तरह का हुआ कि अध्यक्ष कौन है, किसने किसने मीटिंग बुलाई। अब वो मामला भी सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा हुआ है। तो अब जो मुझे लगता है कि Jharkhand में एक टूट की तरफ जो है पार्टियां जो है, मुझे लगता है जेएमएम शायद टूट की तरफ बढ़ती दिख रही है।
अगर निशिकांत दुबे के ट्वीट को सच माने तो उसका मतलब बसंत सोरेन की जो Hemant Soren की जो फैमिली है, यानी उनके भाई बसंत सोरेन और भाभी जो वो चक्कर में हैं, तो
हाँ, वो जो है वो मुख्यमंत्री बनने के चक्कर में है। यदि वो एक धड़े लेके अलग हो जाते हैं, BJP उनको सपोर्ट कर दे, जैसा कि जो मॉडल जो महाराष्ट्र में है, जो मॉडल जो आपने बिहार में देखा है, जो वही मॉडल आप Jharkhand में देख सकते हैं कि क्या।
क्या राज्यपाल जो देरी कर रहे हैं, आप इसको जोड़ सकते हैं कि राज्यपाल क्यों नहीं बुला रहे हैं उनको?
जी हाँ, मैं इसलिए बार बार कर रहा हूँ कि राज्यपाल यदि आज चंपई सोरेन मिलने गए थे तो आज रात ही शपथ ग्रहण क्यों नहीं हो सकता है? वो तो मुख्यमंत्री रिक्वेस्ट करेगा कि मुझे इतने बजे शपथ लेना है, टाइम वगैरह तय जो है वो विधायक दल का नेता तय करता है कि मुझे इतना बज के इतना मिनट पे ले लेना है। वो कुछ जो टाइमिंग के अनुसार, ज्योतिष के अनुसार भी फिक्स होता है ना कि इतना बजे ले लेना है।
और अभी
तो गवर्नर साहब ने टाइम ना दे करके एक और भ्रम की स्थिति जो है वो पैदा कर दी है। क्या इस बीच में जेएमएम टूटती है? क्या इस बीच में कांग्रेस टूटती है? क्या सोरेन परिवार के किसी सदस्य के जरिए BJP जो है जेएमएम में सेंध लगा करके एक नया मुख्यमंत्री सोरेन परिवार का बैठा करके इस सरकार को गिरा देती
हालांकि अभी आपने देखा होगा, जैसा कि हम लोग चर्चा कर रहे थे कि नीतीश कुमार को सेम डे शपथ दिलाई गई थी, तो कुल मिलाकर जो Jharkhand का मामला है वो पूरी तरीके से उलझा हुआ है। और हो सकता है आप देखें कि जो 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 एमएलएज हैं उनको शिफ्ट कर दिया जाए और
उनको जो है कोलकाता भेजने की बात हो रही है बचाने।
हाँ, कि वो वहां से चले जाएंगे और रांची में सिर्फ जो है 5 लोग रहेंगे, जिसमें चंपई सोरेन हैं, आलमगीर आलम हैं कांग्रेस पार्टी से, आरजेडी के एक एमएलए हैं और 2 चंपई सोरेन के करीबी लोग हैं, वो रांची में बने रहेंगे और स्थिति पर निगाह रखेंगे। एक खबर और भी आपको दे दें कि कल भारतीय जनता पार्टी ने अपने विधायक दल की बैठक बुलाई है और जिसमें भाजपा भी सारी राजनीतिक स्थिति को रिव्यू करेगी, उसको देखेगी कि उसके पास क्या विकल्प है। हालांकि निशिकांत दुबे लगातार एक्टिव हैं, 2 दिन से लगातार वो ट्वीट कर रहे हैं। जो खबर आपने बताई वो निशिकांत दुबे ने भी ट्वीट की थी, हालांकि उसमें कितनी सच्चाई है ये
नहीं, मुझे लगता है क्यों नहीं, सच्चाई की बात नहीं है, जो एक भ्रम की स्थिति गवर्नर हाउस के तरफ से जो है पैदा की गई है।
वो बनी हुई है।
अभी तक कब आपने सुना है कि कोई लीडर जो है किसी विधायक दल का लीडर गया हो और गवर्नर साहब ने कहा हो कि हम कल आपको टाइम बताएंगे? अरे रात के रात हमने देखा है ओथ हुई है महाराष्ट्र में, देखिए
अजीत पवार का आपको याद होगा कि सुबह सुबह भोर में उनको शपथ दिलाई गई।
सुबह 4 बजे होती है ओथ, 12 बजे रात में होती है और 10 बजे होती है ओथ, कहाँ सुना है आपने? तो ये जो है स्थिति, ये काफी कुछ इशारा कर रहा है। क्या गवर्नर साहब ने, कल हम आपको बताएंगे, चंपई सोरेन को कहा है, वो एक इशारा है कि क्या सब कुछ ठीक नहीं है जेएमएम में, टाइम लिया जा रहा है, तब तक जेएमएम को तोड़ करके एक नई सरकार BJP क्या बनवाना चाहती है। और निशिकांत दुबे का जो ट्वीट है उसी ओर इशारा करता दिखाई दे रहा है कि एक डिफेक्शन हो जाए, टूट हो जाए जेएमएम में, मुख्यमंत्री जेएमएम परिवार का हो जाए और एक नई सरकार बन जाए जिसमें BJP भागीदार हो। तो एक तरह से बिहार के बाद जो है जो बगल के राज्य Jharkhand, वहां भी उनका कब्जा। हालांकि अभी 14 में से 12 सीट जो है BJP के पास ही है। लोकसभा चुनाव में वो 14 को 14 जीतने के लिए और एक और राज्य में अपना मुख्यमंत्री बनाने के लिए ये प्लान हो सकता है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल। तो अब अगले ऐसा लगता है कि 24 से 48 घंटों में तस्वीर साफ हो जाएगी कि Jharkhand में क्या होने जा रहा है, क्योंकि अभी मामला उलझा हुआ है जिसका डिस्कशन हम लोगों ने किया। इसी ईडी के मामले को आगे बढ़ाते हैं और एक खबर और भी बताते हैं कि शुक्रवार को ईडी ने अरविंद केजरीवाल को बुलाया है, शराब घोटाले में उनसे पूछताछ होनी है। हालांकि अरविंद केजरीवाल ईडी के सामने जाएंगे या नहीं जाएंगे इस बारे में खुलासा नहीं हो सका है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल लगातार ईडी के संबंध से बचते रहे हैं। आपको याद होगा कि एक बार वो गोवा चले गए थे और दूसरी बार भी वो प्रचार करने चले गए थे। तो लेकिन शुक्रवार को क्या होगा ईडी के पास, चूंकि अभी ताजा मामला है Hemant Soren का, इसलिए सबकी निगाहें अरविंद केजरीवाल पर भी लगी हुई हैं। आपको क्या लगता है कि क्या अरविंद केजरीवाल जाएंगे? जो राजनीतिक जो उनके लोग, जो नेता हैं, जो बयान है जिस तरीके से वो दे रहे हैं,
अभी तक तो अवॉइड कर रहे हैं। ये छठा है ना मेरे ख्याल से, छठा सम्मान होगा तो एक दो और वेट कर सकते हैं, क्योंकि हेमंत को ये आठवां था मेरे ख्याल से, तो वो गए हैं। तो लेकिन अरविंद केजरीवाल ने वो पहले कहा था कि वो जेल से शासन करेंगे, लेकिन ये संभव नहीं है। एक बार यदि आप गिरफ्तार हो जाते हैं तो जेल से आप शासन नहीं कर पाएंगे, तो उनको भी अपना एक उत्तराधिकारी जो है बनाना पड़ेगा। लेकिन ये सब निर्भर करता है कि शुक्रवार को क्या होता है। तो फिलहाल हमें लगता है हमें इसको यहीं पे छोड़ देना चाहिए कि ईडी कल जाते हैं, ईडी के सामने नहीं जाते हैं, ईडी क्या करती है, पूछताछ करती है, छोड़ देती है, नहीं छोड़ देती है। लेकिन अभी मुझे लगता है कि Jharkhand काफी महत्वपूर्ण है और Jharkhand में जो कुछ जो ये राज्यपाल महोदय ने टाइम नहीं दिया शपथ वो काफी इंपॉर्टेंट है।
लिया है वो इम्पोर्टेंट।
हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे कि आप इस चीज को याद रखिएगा। इसका मतलब ये एक संकेत दे रहा है कि Jharkhand में जेएमएम या फिर कांग्रेस, कोई तो कोई एक पार्टी जो है वो टूट रही है। जेएमएम टूट रही है तो वो जो है सीता सोरेन और दुर्गा सोरेन, जो कि Hemant Soren की भाभी हैं, नहीं दुर्गा सोरेन नहीं, बसंत सोरेन, दुर्गा तो नहीं रहे अब, तो बसंत सोरेन और सीता सोरेन, इन दोनों के जरिए कुछ न कुछ खेल रचा जा रहा है और इसलिए Jharkhand का जो ये राजनीतिक संकट है वो काफी दिलचस्प होता जा रहा है।
बसंत सोरेन वही दुर्गा की हाँ वाइफ सीता सोरेन, बिल्कुल। तो अब इस पूरे मामले इस चर्चा को यही विराम देंगे, लेकिन खास तौर पे जो निगाहें हैं वो Jharkhand पे बनी रहेंगी कि आखिरकार जो अगला जो मामला है वो क्या होने वाला है। और आपको एक खबर और भी दे दें कि दिल्ली से लगातार कांग्रेस पार्टी के नेता वहां पे अपने विधायकों से संपर्क में हैं और कांग्रेस और जो उनके सहयोगी दल हैं आरजेडी, उनकी कोशिश ये है कि किसी भी तरीके से वहां सरकार बनाई जाए, क्योंकि इसका फर्क इंडिया अलायंस पे पड़ेगा। इंडिया अलायंस की एक सरकार चली गई है, जिस तरीके से बिहार में तख्ता पलट हुआ और जिस तरीके से ममता ने नाराजगी दिखाई, तो इंडिया अलायंस के सामने एक सबसे बड़ी चुनौती यह है कि नेताओं को साथ रखा जाए और जहां पे जहां जहां सरकारें हैं वहां सरकार बचाई जाए, कोई नेता पार्टी छोड़कर ना जाए, ये सारी चीजें प्राथमिकता में हैं। इसीलिए इंडिया अलायंस के जो नेता हैं वो अपने राज्य के नेताओं से टच में हैं और किसी भी तरीके से सरकार बचाना चाहते हैं, सरकार बनाना चाहते हैं, और ये एक उनके सामने बड़ी चुनौती है।
लेकिन यही और ये सबसे बड़ी चुनौती जो है मुझे लगता है अभी जेएमएम के पास है कि जेएमएम अपने विधायकों को कैसे इकट्ठा रखती है, क्योंकि जेएमएम के घर चंपई सोरेन की हम तो है जेल में है, और घर के लोग ही घर के भेदी ही हो गए हैं।
चंपई सोरेन की जिम्मेदारी है ये, क्योंकि अब Hemant Soren तो जेल में है
जो सीता सोरेन और बसंत सोरेन की बात करें, यदि उनको लगता है कि Hemant Soren मुख्यमंत्री बन सकता है तो मैं भी 3 बार की विधायक हूँ, मैं क्यों नहीं बन सकती हूँ। सीता सोरेन जो है वो 3 बार की विधायक है, तो उनको भी लगता होगा, उनको लगता होगा कि बाहर का आदमी क्यों बने, चंपई सोरेन क्यों बने।
और सीता सोरेन की रहस्यमयी दिल्ली यात्रा का भी जिक्र है।
यात्रा जिक्र है,
हालांकि Jharkhand के एक एमएलए ने कल मुझे बताया कि सीता सोरेन ने कहा था कि वो किसी अपनी बीमारी का इलाज कराने आई हैं और वो यहाँ रही और कल शाम को वापस चली गई।
पता नहीं भगवान जाने।
तो उनकी इस दिल्ली यात्रा को काफी आप कह सकते हैं कि पॉलिटिकली काफी संदेह की नजर से देखा जा रहा था।
देखिए, हम तो एक बिंदु से दूसरे बिंदु मिलाते हैं। एक तो उनका परिवार से हेमंत से नाराज होना, फिर उनका दिल्ली आना, BJP राज्यपाल महोदय का नहीं समय ना देना, समय देना, फिर कब आप शपथ लेंगे उसके लिए भी समय बताना।
समय न देना, वो उसका
अमूमन होता है राज्यपाल महोदय के पास आप जाते हैं, विधायक दल का नेता आपके पास होता है, वो कहता है कि आप शपथ लीजिए और जाके वहां पे अपना बहुमत साबित कीजिए।
शासन,
वो तो हाउस के अंदर बहुमत साबित होना है, वो परेड तो होनी नहीं है। मुंबई केस में सुप्रीम कोर्ट ने इसको माना नहीं है, तो वो नहीं कराया जा रहा, तो वो नहीं कराया जा रहा है, तो समय खरीदा जा रहा है, टाइम बाइंग।
ये हो सकता है कि आपको लगता है कि कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं इस पूरे मामले को जो सहयोगी दल है?
नहीं, कोर्ट में गया हुआ है इसलिए तो
नहीं, इस मामले को कि भाई राज्यपाल हमें समय नहीं बता रहे हैं।
नहीं। कल शुक्रवार को कोर्ट में इस बात पे है, इसलिए उनको बुलाया गया, नहीं तो बुलाया भी तो नहीं जा रहा था ना सुबह से। वो इसी को देखते हुए बुलाया गया है और बुलाया जाने के बाद उसको टाइम दिया गया है कि कल बताएंगे। कल कोर्ट में क्या होता है इस पे भी काफी कुछ सुप्रीम कोर्ट में निर्भर करेगा, कोर्ट क्या कहता है। तो ये सारी चीजें जुड़ी हुई है और मुझे लगता है दर्शक समझदार है, समझ रहे होंगे कि ये क्या खेल चल रहा है।
बिल्कुल, तो बिल्कुल इस घटना पे हमारी नजर बनी रहेगी और फिलहाल इतना ही।
पॉलिटिकल बाबा में हमें इजाजत दीजिए, लेकिन हम इस बारे में Jharkhand के जो इस राजनीतिक संकट के बारे में एक एक खबर आपके पास लाते रहेंगे और आपको समझाते रहेंगे कि कोई भी चीज क्यों की जाती है और उसके पीछे उसका क्या मतलब होता है और उसका क्या परिणाम हो सकता है। Manoranjan Bharati और शादाब को इजाजत दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार।